अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज यहाँ पर spring roll की recipe बना रही हूँ जो कि बहुत मज़ेदार तैयार होती है। इसके लिए कुछ सब्जियाँ ली हैं, दो गाजर लेकर कद्दूकस कर ली है और बारीक बारीक पत्ता गोभी काट ली, थोड़ा सा प्याज लिया है। आप साथ में बेल पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बर्तन में करीब वन टेबल स्पून ऑयल गर्म किया है और इसमें डाल देते हैं कटी हुई प्याज। इसको हम सिर्फ सॉफ्ट होने तक ही पकाएंगे या समझें कि कलर चेंज होने तक पकाएंगे, ब्राउन बिल्कुल नहीं करना है। इसका कलर काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है, सॉफ्ट हो चुकी है। इसमें डाला है मैंने quarter teaspoon ginger garlic paste और करीब डेढ़ से दो मिनट पकाने के बाद इसमें हमने सारी सब्जियां डाल दी। इसमें डाला है one teaspoon salt, half teaspoon black pepper powder, one teaspoon red chilli sauce, one teaspoon ही डाला है सोया सॉस, टू टीस्पून डाला है मैंने विनीगर। तो बस यही सिंपल से मसाले जाएंगे। इसे मिक्स कर लेते हैं और इसका पानी ड्राई होने तक पका लेते हैं और पकने के बाद इसे ट्रांसफ़र कर देते हैं एक बोल में। ओ, ओ सॉरी, तो इसको ठंडा होने के लिए रखते हैं। साथ ही यहाँ पर हम आटा गूंद लेते हैं। तो एक कप मैंने लिया है इसमें मैदा और हाफ टी स्पून डाला है सॉल्ट, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। थोड़ा सा डाला है ऑयल और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए हमारा सॉफ्ट सा डो तैयार हो गया है। इसे करने देते हैं 10 से 15 मिनट रेस्ट और उसके बाद अब हम बना लेते हैं इसकी पतली पतली सी रोटियां या फिर समझें कि spring roll शीट हम तैयार कर रहे हैं। बहुत आसान है लेकिन थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो इससे हम बना लेते हैं छोटे छोटे से पेड़े। एक साइज़ में हमने सारे पीसेस काट लेने हैं। आप चाहें तो हाथ से तोड़कर भी बराबर बराबर पीसेस बना लें और इनके हम पेड़े बनाएंगे और एक साइड रख लेते हैं। तो एकदम से गोल और एकदम अच्छे से हमने पेड़े बना कर के तैयार कर लेने हैं। और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ अब हमने क्या करना है। थोड़ा सा मैदा लेकर डस्ट कर लेना है और हर एक जो भी हमने पेड़ा बनाया था उसको थोड़ा थोड़ा बेल करके एक साइड रख देंगे और एक साथ मैं तीन पेड़े इस तरह से तैयार करके उनकी एक चपाती बनाऊंगी जिसका हमने शीट तैयार करनी है। तो दो चपातियाँ तैयार हो गई हैं और यहाँ पर मैं तीसरी कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा एक साथ हैंडल कर सकते हैं तो आप चार भी कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ तीन तीन ही एक साथ कर रही होती हूँ। तो बस यहाँ पर ये जो है चौथी वाली भी हमने बेल ली है। अब इसके ऊपर हमने ऑयल अप्लाई करना है। अच्छी तरह से ऑयल लगा लें, बहुत ज़्यादा भी ना हो, इस बात का ध्यान रहे। हल्का हल्का सा ऑयल लगाना है लेकिन चारों तरफ अच्छी तरह लगा होना चाहिए। हल्का सा मैदा डस्ट किया, उसके ऊपर एक चपाती रख दी, फिर एक बार और ऑयल अप्लाई किया, फिर हमने इसके ऊपर मैदा डस्ट करना है, फिर चपाती रख देनी है। इस तरह से हमने सारी चपातियों को एक साथ करके इन्हें अच्छे से बेल देना है जब तक ये अच्छी पतली रोटी के जैसी ना बन जाए। जितनी बड़ी आपने spring roll शीट बनानी है उस हिसाब से आप बेल लें।
उतनी बड़ा या छोटा समझें कि उतना बेल लें। तो मैं थोड़ी बड़ी चाह रही हूँ कि मेरी जो spring roll शीट है वो थोड़ी बड़ी बने, तो मैंने इसे अच्छे से बड़ा बेला है। साथ ही हमने साइड में रख दिया है एक पैन और उसे गर्म होने के लिए रखा है, जिसमें हम ये चपातियाँ बनाएंगे। तो मीडियम फ्लेम पर ही आपने बनाना है, बहुत तेज़ आंच ना हो, मीडियम रखनी है और ना ही बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। तो बर्तन हमारा गर्म हो चुका है और हमारी रोटी भी बेलकर तैयार है। तो चलिए अब डाल देते हैं इसको तवे पर। आप चाहें तो प्लेन तवे पर बना लें, लेकिन मैं यहाँ पर इसी पैन में तैयार करती हूँ। अगर आपके पास इस तरह का कोई बर्तन है तो आप उसमें तैयार कर लें। अब इसे हम पलट लेते हैं और ये देखिए किनारे खुलने लगे हैं। तो बस अब हमने इसको उतार ली और इस तरह से धीरे धीरे, थोड़ा गर्म होता है, हाथ को बचा करके आपने हर एक शीट खोल लेनी है। बहुत पतली और मज़ेदार सी ये बनती है, एकदम क्रिस्पी हो जाती है। और मैं आपको दिखाऊंगी कि ये कितनी पतली है कि आपको आपका हाथ आर पार नज़र आने लगता है। ये देखिए, तो बस इसी तरह से सारी शीट्स तैयार कर लेते हैं। काफ़ी सारी शीट मैंने तैयार कर ली थी और ये देखिए इतनी सारी एक से डेढ़ कप मैदा में हमारी तैयार हो गई। अब थोड़ा सा मैदा लेकर के हमने कटोरी में घोल करके पतला रख लिया है। अब हमने जो है spring roll बनानी है। हमारा जो अंदर का मिक्सचर था पत्ता गोभी का, वो हमने ठंडा होने रखा था, अच्छे से ठंडा हो गया। तो अब हम इसको रोल कर रहे हैं। तो एक और बनाकर मैं दिखाती हूँ किस तरह से हमने इसे रोल करना है। थोड़ी सी सब्ज़ी हमने बीच में भरनी है और रोल करना है, साइडों से मोड़ना है और फिर से रोल करके थोड़ा सा हमने जो घोल बनाया है उसको लगा करके इसे चिपका देना है। चलिए एक और बना लेते हैं। थोड़ी सी सब्ज़ी रखी, किनारे से मोड़ा, फिर साइडों से जो आजू बाजू की साइड है उन्हें मोड़ करके रोल कर लिया और फिर ये जो घोल है उसे लगा करके चिपका दिया। तो देखिए ढेर सारे तैयार हो गए। ऑयल हमने गर्म किया है, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होना चाहिए। मीडियम हॉट ऑयल में हमने इसको अच्छे से सुनहरा होने तक फ्राई कर लेना है। आसान है, मज़ेदार है, बहुत मज़ेदार है। तो इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ आप एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे और आपको ज़रूर पसंद आएंगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो ये देखिए एक काट कर दिखाती हूँ और क्रंच देखिए आप कितनी क्रंची है। तो बस मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे किसी मज़ेदार सी अच्छी सी वीडियो के साथ। तो जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।